अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। आज के इस वीडियो में आपको capital smart city overseas prime block का जो एक्सेस रोड वन है उसके बारे से एक्सप्लेन करूंगा और इसी एक्सेस रोड वन से आगे बाकी Overseas Prime ब्लॉक में जितने मेन बुलेवर्ड्स बन रहे हैं उनके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले जो एक्सेस रोड वन है, इसको जब capital smart city में आप एंट्री लेते हैं फ्रॉम the main Chakri road, उसके राइट साइड पे जो ब्लॉक आते हैं ब्लॉक जी और ब्लॉक एच है, और लेफ्ट साइड पे जो ब्लॉक आते हैं उसमें ब्लॉक जे और ब्लॉक के है। Then block जी और ब्लॉक एच के डिवाइडर रोड से ही रोड जाके कनेक्ट करता है ब्लॉक डी और ब्लॉक सॉरी ब्लॉक एफ और ब्लॉक ई को, और वहाँ से आके लीड करता है टुवर्ड ब्लॉक सी और ब्लॉक ई के दरमियान में, और वहाँ से जाके डायरेक्टली लीड करता है टुवर्ड्स ब्लॉक बी और ब्लॉक बी से एक्सेस रोड टू जिसकी विड्थ है वन ट्वेंटी फीट, उससे जा कनेक्ट होता है। तो ओवरऑल जो एंट्रेंस रोड वन से एंट्रेंस रोड टू के दरमियान में मेन बुलेवर्ड्स हैं उसकी डेवलपमेंट का status as of today six of January twenty twenty one twenty twenty two and इसके अलावा जो बाकी सराउंडिंग के डेवलपमेंट ब्लॉक डेवलपमेंट हो रही है जिन ब्लॉक्स में, उसका भी आपको आइडिया अच्छी तरह मिल जाएगा। मैं पिछले तकरीबन थ्री वीक से Overseas Prime की सीरीज़ बना रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने जाके जून जुलाई में सीरीज़ बनाई थी Overseas Prime की, तो मैंने ट्राई किया कि इसमें जितने ब्लॉक्स हैं उन ब्लॉक्स की तमाम की अपडेट और इसके बाद अभी जितने ब्लॉक के अलावा मेन बुलेवर्ड्स हैं उन पर जो डेवलपमेंट का स्टेटस है उसके हवाले से तमाम अपडेट्स आप लोगों को अपडेट कर दूं कि इस वक्त जिन मेंबर्स ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है Overseas Prime ब्लॉक में, तो उन मेंबर्स को अपनी इन्वेस्टमेंट पर अपडेट मिल सके कि इस वक्त उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं आपको एंट्रेंस रोड पॉइंट जो एक्सेस रोड वन का एंट्री पॉइंट है जिसकी मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है, और इस जगह पे पहले गेट होता था, एक पुरानी सोसाइटी थी यहाँ पे नेशनल हाउसिंग सोसाइटी, उसके जो बोर्ड था उसको गेट वगैरह को हटा दिया गया है, तोड़ दिया गया है, और यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से अपना गेट जो है जिसकी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ होना है, लेकिन अभी तक फॉर the time being उसकी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ नहीं हुआ। यही रोड आगे लीड करता है, लीड करने के बाद राइट साइड में ब्लॉक जी आता है जिसकी मैंने डिटेल वीडियो बनाई है, जिसका आपको लिंक ऊपर आई बटन पे क्लिक करने से मिल जाएगा। और आगे टुवर्ड्स आप जी ब्लॉक से आगे मूव करते हैं तो उससे आगे आपका ब्लॉक ब्लॉक एच आता है, और लेफ्ट साइड पे अगर देखें तो ब्लॉक जी और ब्लॉक के आते हैं, जिसकी मैंने कल और परसों में दो वीडियोस पोस्ट की थी। तो इस हवाले से इन ब्लॉक्स की आपको करंट अपडेट्स यहाँ से मिल जाएंगी। अगर हम ओवरऑल मेन बुलेवर्ड की बात करें तो मेन बुलेवर्ड जो है ब्लॉक एच तक जो है कंप्लीट है और ब्लॉक एच तक मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है, और ब्लॉक एच से टुवर्ड्स राइट जहाँ मुड़ते हैं ब्लॉक एफ की तरफ तो वो रोड भी कारपेट हो चुका है। इवन जहाँ पे प्लांटेशन होती है मेन रोड के दरमियान में वो भी हो चुकी है। और उससे आगे टुवर्ड्स ब्लॉक एफ से एक लेफ्ट साइड रोड जाता है जहाँ पे आगे मैप्स पे apartments वगैरह के प्लॉट शोड हैं, और उसके अलावा जो चार मरला कमर्शियल हैं उसकी जो लोकेशन है वहाँ पे आती है, वो एरिया भी डेवलप है और मुकम्मल कारपेटिंग वहाँ पे हो चुकी है। इवन जो सीवरेज लाइन है उसको बिछाया जा चुका है इस रोड पे, इसके रोड के साथ साथ। आप राइट साइड पे यहाँ पे विलासी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ हो रहा है और उसके साथ जो बाकी ब्लॉक जी और ब्लॉक एच में दस मरला के विलास के अलावा यहाँ पे एक लोकेशन है जहाँ पे मस्जिद के प्लॉट पे अनकरीब मस्जिद कंस्ट्रक्शन का आगाज़ भी हो जाएगा। तो अब ओवरऑल देखा जाए तो तीन लोकेशंस हैं जहाँ पे काम हो रहा है, जिसमें ब्लॉक जी, ब्लॉक एच और इसमें ब्लॉक जी के एच के साथ साथ मेन बुलेवर्ड्स पे जो काम है वो अपनी अच्छी रफ्तार के साथ जारी है। एक्सेस रोड वन की इंपॉर्टेंस कुछ इसलिए भी ज़्यादा है कि एक्सेस रोड वन से आप डायरेक्टली एक्सेस ले सकते हैं towards executive district one. Executive district one की इससे पहले कोई डायरेक्ट एक्सेस अवेलेबल नहीं थी और अभी इस रोड के बनने से प्लस जो आगे Executive Block का अपना ब्रिज बन रहा है उस ब्रिज पे भी कंप्लीशन जो है वो हो चुकी है और इस रोड की कनेक्टिविटी के साथ वहाँ तक Executive Block तक जिसको टू थाउजेंड सेवनटीन में सेल किया गया था, अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू में बैठे हैं, तो उस ब्लॉक तक को डायरेक्टली उस डिस्ट्रिक्ट तक डायरेक्टली कोई एक्सेस मौजूद नहीं थी। तो इस रोड के कंप्लीशन के बाद उस ब्लॉक तक भी एक्सेस, उस डिस्ट्रिक्ट तक एक्सेस भी मुकम्मल हो जाएगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है उन मेम्बरान के लिए जिन्होंने Executive Block में प्लॉट लिया हुआ है। जहाँ तक बात है कि Overseas Prime के मेन Boulevards की, तो Overseas Prime का एक्सेस रोड वन के लेफ्ट साइड और राइट साइड जो वन एटी फीट का रोड है, इस रोड के अलावा जो सेंटर में प्लांटेशन वगैरह या हॉर्टिकल्चर काम है वो भी मुकम्मल हो चुका है। इनफैक्ट सबसे बड़ी बात यह कि दोनों साइड पर फुटपाथ प्लस इसके अलावा फुटपाथ के अलावा जो सेंटर में इस जी ब्लॉक और एच ब्लॉक के जंक्शन से आगे मूव करते हैं जब, तो आपको राइट साइड और लेफ्ट साइड पे फिफ्टी फीट का रोड मिलता है और दोनों साइड के रोड के साथ आपको फुटपाथ का बनना, आपका वन ट्वेंटी फीट का लीनियर पार्क, इसके अलावा जो स्ट्रीट लाइट्स का लगना और सीवरेज काम है वो भी मुकम्मल हो चुका है ब्लॉक जी और ब्लॉक एच के दरमियान में। ये भी ब्लॉक एच की बैक साइड वाली रोड है और ब्लॉक बैक साइड वाली रोड से आप Overseas Prime ब्लॉक एफ को एक्सेस कर सकते हैं और जो आगे रोड आपको कारपेट नज़र आ रही है यहाँ से आप Overseas Prime ब्लॉक एफ के जो दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट्स हैं और कुछ एक कनाल के प्लॉट्स हैं उनको भी एक्सेस कर सकते हैं। और जो करंट लोकेशन आपको नज़र आ रही है जहाँ पे कुछ आपको बैक साइड पे कुछ कम्पैक्शन काम नज़र आ रहा है, ये वाले apartments के प्लॉट हैं और अपार्टमेंट के साथ कुछ चार मरला के कमर्शियल प्लॉट जो हैं जो Overseas Prime में ब्लॉक एफ से एडजेसेंट प्लॉट होंगे, ब्लॉक एफ और ब्लॉक एच की जो कमर्शियल मार्केट होगी उसके प्लॉट्स हैं। जहाँ तक बात है मेन बुलेवर्ड की, तो मेन बुलेवर्ड की ओवरऑल जो एंट्रेंस रोड गेट से लेके आप ब्लॉक एफ तक आते हैं तो आपको कोई इंटरप्शन नहीं मिलती है, किसी जगह भी आके आपको कच्चा रास्ता यूज़ नहीं करना पड़ता, तमाम के तमाम रोड्स मुकम्मल कारपेटिंग जिनकी हो चुकी है। अब बात करते हैं ब्लॉक डी और ब्लॉक ई और ब्लॉक एफ के दरमियान में। ब्लॉक ई और ब्लॉक एफ के दरमियान में जो रोड है उसकी कारपेटिंग काम भी मुकम्मल हो चुका है और आगे ब्लॉक डी और ब्लॉक ई, ब्लॉक ई और ब्लॉक सी के दरमियान में काम मुकम्मल किया जा रहा है। इस वक्त स्क्रीन पे जो राउंड अबाउट आप देख रहे हैं ये block G, block H, block E और ब्लॉक एफ का जंक्शन पॉइंट है। और इस पॉइंट से आगे टुवर्ड्स आप ब्लॉक ई और ब्लॉक एफ की तरफ मूव करते हैं और आगे टुवर्ड ब्लॉक डी और ब्लॉक सी की तरफ मूव करते हैं। ब्लॉक डी में सिर्फ सात मरला के प्लॉट हैं, ब्लॉक ई में भी सात मरला के प्लॉट हैं और ब्लॉक सी में बारह मरला के प्लॉट्स हैं। यहाँ से आगे अगर आप देखें तो मेन बुलेवर्ड की जो कंपैक्शन है वो तो मुकम्मल है और प्रॉपर लेआउट प्लान भी मुकम्मल है। सिर्फ यहाँ पे जो दो चीज़ों की कमी है उनमें एक चीज़ जो है वो स्ट्रीट की कारपेटिंग और एसफाल्ट का काम, और नंबर दो जो इस रोड के दरमियान में प्रॉपरली one twenty, one twenty feet का लीनियर पार्क बनाया जाएगा उसकी अभी कंस्ट्रक्शन नहीं की जा रही। आगे जब ब्लॉक बी को ये पार्ट कनेक्ट करता है और ब्लॉक बी के दरमियान में जो डिवाइडर रोड है उस जगह तक जाके प्रॉपरली इसी तरह से रोड है, इस तरह इस इसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। मेरा ख्याल है सोसाइटी इस तरफ से काम मुकम्मल करने के बाद मेन Boulevards को जब उस तरफ मूव करेगी उसकी कंस्ट्रक्शन काम, तो इस काम को बहुत जल्दी मुकम्मल कर लिया जाएगा। फॉर द टाइम बीइंग अपनी स्क्रीन पे ब्लॉक ई और ब्लॉक सी का जो प्रॉपरली एरिया जिनके लेआउट प्लान बन चुके हैं, प्लॉट्स की जो प्रॉपरली कटिंग हो चुकी है वो आप देख सकते हैं। और इससे आगे ब्लॉक बी की जो कंपैक्शन वाला काम है वो भी मुकम्मल किया जा चुका है। आने वाले दिनों में होपफुली सोसाइटी की तरफ से अगर चाहे अनाउंस किया जाए तो मेरे ख्याल में इसका तीन महीने पोजीशन दिया जा सकता है। बट मेरा ख्याल है कि सोसाइटी ने इसको जैसे कि अनाउंस किया हुआ है कि ओवरसीज़ सेंट्रल का पोजीशन सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में होगा, उसके बाद ही इस प्राइम ब्लॉक का पोजीशन दिया जाएगा। बट कोई मेंबर अगर रिक्वेस्ट पर कंस्ट्रक्शन करना चाहें तो डेफिनेटली कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, क्योंकि सोसाइटी की तरफ से इटसेल्फ विलास की कंस्ट्रक्शन जो है वो Overseas Prime ब्लॉक जी और ब्लॉक एच में ऑलरेडी की जा रही है। इसके अलावा अगर बात करें ब्लॉक बी की और ब्लॉक ए की, तो ए ब्लॉक को सेल नहीं किया गया, लेकिन बी ब्लॉक में डेवलपमेंट जो आपको सामने है और राइट साइड और लेफ्ट साइड पर जितने इस मेन बुलेवर्ड के साथ प्लॉट्स हैं उनकी डेवलपमेंट मुकम्मल हो चुकी है। इनफैक्ट जो प्रॉपर एक सीवरेज की लाइन बिछाई जानी है ब्लॉक बी में, उस पर भी मुकम्मल काम किया जा चुका है। एक्सेस रोड टू जो है उसका काम तो ऑलरेडी मुकम्मल था, यानी कि आज की डेट में smart city विजिट करते हैं तो इन एनी केस आपको यही एक्सेस यूज़ करनी पड़ती है। इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का ओवरऑल जो मास्टर प्लान है वो देख सकते हैं। और मास्टर प्लान में जो ओवरऑल चेंजेस हैं जो आज की वीडियो बेसिकली Overseas Prime के सेंट्रल बुलेवर्ड की है या Overseas Prime का जो मेन एक्सेस रोड वन से एक्सेस रोड टू कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने वाला रोड है उसके हवाले से है। अगर मैं एग्जैक्ट पिन पॉइंट कर सकूँ तो वो ये रोड है जिसके हवाले से आज की वीडियो इस रोड से स्टार्ट होता है एंड इस रोड से आगे टुवर्ड्स लीड करता है एक्सेस रोड वन, जहाँ से प्रॉपरली आपको sorry access road one prime block का यहाँ से लीड करता है ये रोड, और यहाँ से आगे आपको एक्सेस रोड वन से प्रॉपरली एक्सेस मिलती है ब्लॉक बी के दरमियान में। मैं जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। अभी आपको स्क्रीन पर जो नज़र आ रहा है आपको ये एंट्रेंस रोड वन है जिसकी कारपेटिंग काम यहाँ तक मुकम्मल किया जा चुका है और इससे आगे यही रोड है जो आगे लीड करता है ब्रिज तक और ब्रिज से आगे Executive Block को एक्सेस मिलती है। अभी फॉर द टाइम बीइंग ये एंट्रेंस रोड वन जो है इसकी कंप्लीशन जो है ब्लॉक जी और ब्लॉक एच के दरमियान में यहाँ पे जो पार्टीशन रोड है यहाँ पे 120 फीट का लीनियर पार्क है और साइड्स पे 50 फीट का रोड है। तो ओवरऑल इस पॉइंट की विड्थ जो है दैट इज़ 220 फीट इसकी बनती है और 180 फीट कारपेटेड रोड जो है इसमें मौजूद है और सेंटर में सिर्फ हॉर्टिकल्चर के लिए कुछ ग्रीनरी के लिए चीज़ें रखी गई हैं, इसके अलावा यहाँ कुछ नहीं है। और ब्लॉक जी में भी जो विलास की कंस्ट्रक्शन है उस पर काम हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। और ब्लॉक एच में जो कनाल कंस्ट्रक्शन है उस पर भी काम स्टार्ट किया जा चुका है। यहाँ पर भी कनाल है और यहाँ पर कुछ दस मरला के विलास हैं। इसके अलावा यहाँ पीछे कुछ दस मरला के विलास हैं, इन पर भी इनका जो ज़मीन पर कंस्ट्रक्शन काम है उनका स्टार्ट भी हो गया है। अब हम entrance road access road one से अगर बात करें ब्लॉक जी और ब्लॉक एच का जो डिवाइडर रोड है उसके हवाले से ब्लॉक जी और ब्लॉक एच के डिवाइडर रोड या ओवरऑल गूगल और सैटेलाइट पर बात करें तो यहाँ तक मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है और इस पॉइंट से आगे ये जो ब्लॉक एफ और ब्लॉक एच का डिवाइडर रोड है यहाँ पे मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है। और ये रोड जो है पीछे यहाँ तक पीछे ब्लॉक एफ के दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट को जो डिवाइड करता है यहाँ तक मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है, यानी कि आप अपनी गाड़ी पे यहाँ तक प्रॉपरली एक्सेस कर सकते हैं एंट्रेंस रोड वन से इस रोड से होते हुए। फिर आप ये राउंड अबाउट से इस तरह लेफ्ट टर्न होते हैं और यहाँ से आप प्रॉपरली यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। अब अगर बात की जाए इस पॉइंट से आगे, यानी जो आपको रोड नज़र आ रहा है ये अभी जो लेआउट प्लान तो बना हुआ है लेकिन इसकी प्रॉपर एसफाल्ट और कारपेटिंग काम यहाँ पे नहीं हुआ। अब मैं गूगल और सैटेलाइट पे आपको सारा शेयर करता हूँ ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके।
ये रोड है, एंट्रेंस रोड वन है। इस रोड पे ये वाला मुकम्मल पार्ट आपको कारपेटेड नज़र आ रहा है। ये जुलाई 2020 के अपडेटेड इमेजेस हैं, इससे ज़्यादा भी अपडेटेड इमेजेस आपको गूगल पर नहीं मिलेंगी। जो जनवरी 2022 शो करता है, बट अभी जो करंट अपडेटेड इमेजेस हैं ये जुलाई 2021 की हैं। इससे आगे जब सैटेलाइट इमेजेस अपडेट होंगी तो मैं इंशाल्लाह दोबारा इस हवाले से सैटेलाइट की सेपरेट वीडियो बना दूँगा। तो ये इमेजेस आगे कंटिन्यू करें तो ये पॉइंट आपका आता है जिस पॉइंट पर आके दोनों ब्लॉक, यानी ब्लॉक, ये एक जंक्शन पॉइंट है, यहाँ तक इस पॉइंट से आगे राइट मुड़ते हैं तो ये मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है। प्लस यहाँ पे सेंटर में जो आप कह लें कि प्लांटेशन वगैरह है, हॉर्टिकल्चर काम है, वो मुकम्मल किया जा चुका है। इसके अलावा साइड पे जो फुटपाथ्स हैं वो भी बनाए जा चुके हैं। Same goes for this road, यहाँ पे प्लांटेशन मुकम्मल हो चुकी है, सीवरेज मुकम्मल हो चुकी है, कारपेटिंग भी मुकम्मल हो चुकी है, प्लस यहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स भी लग चुकी हैं और इसके अलावा जो फुटपाथ्स हैं वो भी बनाए जा चुके हैं। और आगे जो आपको रोड नज़र आ रहा है नॉन कारपेटेड, इसकी भी मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है। इनफैक्ट मैं आपको मैप पे शो करता हूँ, ये जो रोड है इसकी भी प्रॉपरली कारपेटिंग मुकम्मल हो चुकी है। और ये वाला एरिया भी सारा जिसमें कुछ अपार्टमेंट बिल्डिंग के प्लॉट्स होंगे, कुछ कमर्शियल प्लॉट्स होंगे, इनको भी मुकम्मल तौर पर डेवलप या लेवलिंग का काम जहाँ पे जारी है। अब जो ये पॉइंट, जो जंक्शन पॉइंट है जहाँ पे block G, block H, block F, ये जो पॉइंट बनता है block F E G H, इस जंक्शन पॉइंट से आगे यहाँ तक मुकम्मल कारपेटिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई। जब आगे वो स्टार्ट होगी तो मैं उसके हवाले से सेपरेट वीडियो बना दूँगा। आप देखते हैं प्राइम ब्लॉक में रिसेंट डेज़ में जो इस मेन बुलेवर्ड में चेंजेस आए हैं उसके हवाले से आपको एक अपडेट दे देते हैं ताकि आपको आइडिया मिल सके कि अभी यहाँ पे क्या स्टेटस है डेवलपमेंट का। अब देखा जी जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी की वन की इमेजेस देखें तो कुछ सैटेलाइट इमेजेस यूँ दिखाई देती थी। मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में इमेजेस कुछ यूँ दिखाई देती थी। थोड़ा सा बैक करें इसको जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में तो यहाँ पे कुछ भी डेवलपमेंट नहीं हुई थी। यहाँ पे इमेजेस जो हैं आपको रॉ लैंड नज़र आ रही है, एज सच कोई क्लियर जो डेवलपमेंट है यहाँ पे नज़र नहीं आती। अब ट्वेंटी ट्वेंटी में अगर जाते हैं, जब इसको अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉन्च किया गया था, ये जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी की इमेजेस हैं, तो यहाँ पे पुरानी हाउसिंग सोसाइटी थी, जिसका नाम नेशनल हाउसिंग फाउंडेशन, जो अभी यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती, ये पूरी सोसाइटी एक्वायर कर ली गई थी और यहाँ पे ओवरऑल डेवलपमेंट जो है वो की जा रही है। ओवरऑल सोसाइटी की डिटेल्स हैं आज की डेट में as of six of January twenty twenty one. अब इसको मैं दोबारा टाइमलाइन को मूव करता हूँ आगे की तरफ तो आपको चेंजेस नज़र आ जाएंगे। जनवरी twenty twenty one, May twenty twenty one, then July twenty twenty one, and ये मैक्सिमम अपडेट इमेजेस हैं। इससे ज़्यादा अपडेट इमेजेस आपको गूगल अर्थ सैटेलाइट पे नहीं मिलेंगी। Again back to real time footage, और इस वक्त स्क्रीन पे जो ब्लॉक बी में डेवलपमेंट हो रही है और जहाँ पे ये एंट्रेंस रोड टू से मैच करता है एंट्रेंस रोड वन या main boulevard of overseas prime, उस ब्लॉक तक आपने डेवलपमेंट देख लिया है। अब रिवर्स में देखें तो पूरे ओवरऑल जो ब्लॉक में डेवलपमेंट हो रही है Overseas Prime में, या जितनी डेवलपमेंट ओवरऑल ग्राउंड वर्क चल रहा है उसके हवाले से एक्सप्लेन कर दूँ तो इस वक्त तमाम के तमाम ब्लॉक्स में Overseas Prime ब्लॉक में डेवलपमेंट चल रही है, माँ सिवाय block J, block K, block L, block M, जिसमें से ब्लॉक एल और ब्लॉक एम को तो सेल ही नहीं किया गया और ब्लॉक जे और ब्लॉक के को सेल किया गया है। वहाँ पे दस मरला के प्लॉट हैं। ब्लॉक एल और ब्लॉक एम में पाँच मरला की कटिंग्स हैं, तो इसलिए उनकी डेवलपमेंट जो है, ब्लॉक एल में सात मरला कटिंग्स भी हैं, उसकी डेवलपमेंट ना भी हो तो ऐसा कोई इशू नहीं है। लेकिन ब्लॉक जे और ब्लॉक ए को सोसाइटी मेरे ख्याल में ब्लॉक जी और ब्लॉक एच के बाद प्रेफरेंस पर डेवलप करेगी, तो ब्लॉक ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट प्राइम जो है उसकी डेवलपमेंट ओवरऑल तकरीबन मुकम्मल हो जाएगी।
ये by the end of 2022 मेरा ख्याल है Overseas Prime ब्लॉक सारा क्लियर हो जाएगा। इस वक्त आपको वाटर टैंक भी नज़र आ रहा है, ग्राउंड पे विलास बनना भी स्टार्ट हो गए हैं, सीवरेज की पाइपलाइन जो डिफरेंट ब्लॉक्स के अंदर है वो भी बिछानी शुरू हो गई है और डिफरेंट ब्लॉक्स के अंदर ये रॉ लैंड जो थी जिसकी काफ़ी डिफिकल्ट थी डेवलप करना उसको उसको भी सोसाइटी ने बड़ा अच्छा बड़ा जल्दी प्रेफरेंस पे डेवलप किया है। तो मेरा ख्याल है कि अगले साल के एंड तक प्राइम ब्लॉक के अंदर तमाम ब्लॉक्स का पोजेशन हैंड ओवर हो जाएगा। Let's see कि आगे जाके क्या होता है। अभी for the time being on ground development अगर देखी जाए Overseas Prime ब्लॉक की, तो तमाम के तमाम ब्लॉक की डेवलपमेंट एक साल से सवा साल के ड्यूरेशन के अंदर देखा जाए, इनके तकरीबन सोलह महीने पहले लॉन्च किया गया था इसको और सोलह महीने के टाइम फ्रेम में ही इसको जिस स्पीड के साथ डेवलप किया गया है that is really appreciable. इसी तरह सोसाइटी जब इसकी मशीनरी को आगे ओवरसीज़ एग्जीक्यूटिव वन में मूव करती है, टू में मूव करती है, मेरा ख्याल है कि वहाँ पर ज़्यादा प्रेफरेंस से मूव करना चाहिए क्योंकि उनको पहले बेचा गया था। मैं अक्सर वीडियो में बात करता हूँ, तो अक्सर वीडियो में बात करने का मकसद सिर्फ ये है ताकि Executive Block के जो मेम्बरान हैं जिन्होंने smart city में सबसे पहले ट्रस्ट किया था, सबसे पहले बाय किए थे प्लॉट्स यहाँ पे, तो उन मेम्बरान को भी उतनी ही प्रेफरेंस मिलनी चाहिए जितनी overseas prime and overseas east and overseas central के मेम्बरान को मिल रही है। So this was it from today. अगर आपको capital smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. इसके अलावा अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।